कोरोना जिस तरफ फैल रहा है उसने विश्व भरमें हेल्थ एक्सपर्ट्स को और सरकारों को और जादा सतर कर दिया है भारत में भी कोरोना के खिलाप लड़ाई अब आगे कैसे बढ़े हम विजई कैसे हो हमारे हां नुक्सान कम से कम कैसे हो लोगों की दिक्कते कम कैसे करे इन बातों को लेकर राज्जों के साथ निरंतर चर्चाएं की है और इन सभी चर्चाओं मैंसे एक बात उभर करके आती हैं हर किसे का यही सुझावाता है नागरीकों की तरफ से भी यही सुझावाता है कि लोकडाउन को बढ़ाया जाए कई राज्यतों पहले से ही लॉकडाउन को बढ़ाने का फैसला कर चुके हैं साथियों सारे सुझावों को ध्यान में रखते हुए ये तै किया गया है कि भारत में लॉकडाउन को अब तीन मैं तक और बढ़ाना पड़ेगा याने तीन मैं तक हम सभी को हर देश्वासी को लॉकडाउन में ही रहना हुगा इस दोरान हमें अनुशाशन का उसी तरह पालन करना है जैसे हम करते आ रहे हैं मेरी सभी देश्वासियों से ये प्रार्थना है कि अब कोरोना को हमें किसी भी किमत पर नए एक शेत्रों में फैलने नहीं देना है स्थानिय स्तर पर अब एक भी मरीज बढ़ता है तो ये हमारे लिए चिंता का विशे होना चाहिए कहीं पर भी कोरोना से एक भी मरीज की दुखद मृत्य होती है तो हमारी चिंता और बढ़नी चाहिए और इसलिए हमें होर्ट स्पोर्ट को इंगित करके पहले से भी जादा बहुत जादा सतकता बरत नहीं होगी जिन स्थानों के होर्ट स्पोर्ट में बदलने की आशंका है उस पर भी हमें कड़ी नजर रखनी होगी कठोर कदम उठाने होगे नए होट स्पोर्ट का बनना हमारे परिश्रम और हमारी तपस्या को और चुनोती देगा नए संकट पैदा करेगा इसलिए अगले एक सप्ता में कोरोना के खिलाप लड़ाई में कठोरता और ज्यादा बढ़ाई जाएगी बीस एप्रिल तक हर कस्बे हर थाने हर जिले हर राज को बड़ी बारी किसे परखा जाएगा वहां लॉकडाउन का कितना पालन हो रहा है उस खेत्र ने करोना से खुद को कितना बचाया है इसका मुल्यांकर लगातार किया जाएगा जो खेत्र इस अगनी परिशा में सफल होंगे जो अपने अहां होट स्पोर्ट नहीं बढ़ने देंगे और जिनके होट स्पोर्ट में बदलने की आशंका भी कम होगी वहां पर 20 अप्रिल से कुछ जरूरी गतिविद्यों की अनुमती छुटचाट दी जा सकती है लेकिन याद रखे ये अनुमती सवशर्ट होगी बहार निकलने के नियम बहुत सक्त होंगे लॉकडाउन के नियम अगर तूरते हैं और करोना का पैर हमारे इलागे में पढ़ता है तो सारी अनुमती तुरंत वापिस ले ली जाएगी और इसलिए न खुद कोई लापरवाही करनी है और नहीं किसी और को लापरवाही करने देना है मेरे देश्वासियों कल इस बारे में सरकार की तरब से एक विस्तरुत गाइडलाइन जारी की जाएगी